हेलो फैमिली, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। सो फैमिली, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि जब आपकी delivery में दो से तीन दिन बचे होते हैं या कुछ घंटे ही बचे होते हैं तो आपको कौन-कौन से लक्षण नजर आते हैं। कई महिलाएं होती हैं उनको delivery के लक्षण ही पता नहीं होते हैं कि उनकी delivery में अभी कितना और समय लगने वाला है और वो घर में ही इंतजार करती रहती हैं, जिस वजह से फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ जाती है और काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन delivery में बढ़ जाते हैं। इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि delivery के कौन-कौन से लक्षण होते हैं और उन लक्षणों को देखकर ये भी पता चल जाता है कि delivery में अब और कितना समय लगेगा, जिससे कि आप समय पर हॉस्पिटल पहुंच पाएँ। अगर कोई आपके आसपास नहीं है तो उसको आप अपने पास बुला पाएँ। वैसे तो मैं आपको बताती रहती हूँ कि आपका नौवां महीना जैसे ही लग जाता है कोई ना कोई फैमिली मेम्बर को आप अपने पास बुला लीजिए। चौबीस घंटे उस फैमिली मेम्बर को आप अपने पास रखिए जब तक आपकी delivery नहीं हो जाती है, ठीक है। तो आपका भी अगर नौवां महीना लग गया है तो आप तुरंत किसी ना किसी को अपने पास बुला लीजिए, ठीक है। किसको बुलाना है वो आप खुद जान लीजिए। सो फैमिली, video स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग पूरा नहीं करते हो। और सबसे पहले तो आप लोगों को मैं बधाई देना चाहती हूँ, हमारे चैनल के पाँच लाख सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। सो आप लोगों का बहुत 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 बड़ा thank you, इतना बड़ा thank you, इससे भी बड़ा thank you. अब हमें जल्द से जल्द वन मिलियन का टारगेट पूरा करना है, तो उसमें आप सब लोग ढेर सारा सपोर्ट कीजिए, ढेर सारा प्यार दीजिए और ऐसे ही देखते रहिए Reshu's vlog YouTube channel. तो चलिए अब जल्दी से video स्टार्ट करते हैं। आप जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है अभी तक तो। तो सबसे पहले हम जानते हैं delivery में जब आपके कुछ दिन ही बचे होते हैं, दो से तीन दिन, तो आपको कौन-कौन से लक्षण नजर आने लगते हैं। सबसे पहला लक्षण तो ये है Friends कि आपका वेजाइनल डिस्चार्ज ज्यादा होने लगेगा और गाढ़ा जैसा आपको निकलने लगेगा आपके प्राइवेट पार्ट से, जिसे म्यूकस प्लग बोला जाता है। ये बिल्कुल बलगम की तरह होता है, थिक जैसा, ये आपके प्राइवेट पार्ट के रास्ते निकलने लगेगा ज्यादा क्वांटिटी में। साथ में जब आप यूरिन पास करने जाते हैं तब आपको नजर आ सकता है, या फिर आपकी पैंटी पर भी नजर आ सकता है। इसका रंग हल्का गुलाबी नजर आएगा या सफेद भी नजर आ सकता है। तो इसको आप जरूर नोटिस करें, अगर ऐसा होता है तो कुछ ही दिन आपकी delivery में आप बचे हुए हैं। दूसरी चीज, जो आपको संकुचन हो रहे हैं, संकुचन मतलब कि कॉन्ट्रेक्शन, जैसे कि ये सातवें महीने से स्टार्ट हो जाते हैं, थोड़े-थोड़े होते हैं, थोड़े-थोड़े टाइम के लिए होते हैं, मतलब जिसमें आपका पेट कड़क हो जाता है, पेट के निचले हिस्से में, कमर में आपको थोड़ा-थोड़ा पेन होने लगता है और जब आप पोजीशन चेंज कर लेते हैं तो सही हो जाता है, इनको कॉन्ट्रेक्शन बोला जाता है। तो ये कॉन्ट्रेक्शन जब आपको बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, बहुत जल्दी जल्दी आने लगे, ज़्यादा टाइम के लिए आने लगे और तेज़ दर्द के साथ आने लगे, तो इसका मतलब भी है कि आपका delivery का समय अब बिल्कुल नज़दीक आ गया है, दो से तीन दिन के अंदर आपकी delivery हो जाएगी। इसके बाद तीसरा सिम्टम, जब आपकी delivery में कुछ ही दिन बचे होंगे, आपके पीठ के निचले हिस्से में ऐंठन, दर्द, ये जो दर्द और ऐठन है ये पेट तक घूम घूम के जाएगी और साथ में पैरों में भी आपको दर्द महसूस हो सकता है, ऐठन महसूस हो सकती है। तो ये लक्षण है कि आपकी delivery में 2 से 3 दिन बाकी है। अब कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जो बताते हैं कि आपकी delivery में बस कुछ ही घंटे बाकी हैं, मतलब जल्द से जल्द आपकी delivery होने वाली है। सबसे पहली चीज तो है जब आपकी delivery में कुछ ही घंटे, मतलब कुछ ही टाइम बिल्कुल बाकी है, मतलब बस हॉस्पिटल जाने की बारी आ गई है, तो क्या होगा कि आपका पेट आपको गर्म महसूस होने लगेगा, पेट में गर्माहट से आपको लगने लगेगी। दूसरी चीज, जो संकुचन है ना वो बहुत तेजी से होने लगेंगे, बहुत तेज दर्द के साथ होंगे और बहुत ज़्यादा होंगे, ज़्यादा टाइम के लिए रहेंगे। ज़्यादा टाइम का मतलब है कि आपको जो संकुचन है, जो मतलब दर्द है, वो 40 से 60 सेकंड तक रहेगा, मतलब 1 मिनट तक आपको कंटिन्यू दर्द महसूस हो सकता है। उसके बाद ये दर्द थोड़ा हल्का हो जाएगा, फिर तेजी से दर्द आएगा। इस तरीके से अगर आपको दर्द महसूस होने लगे हैं और साथ में पीठ में जो दर्द है ना आपका, वो बहुत तेज बढ़ जाएगा, साथ में पेट के निचले हिस्से में भी आपको तेज दर्द महसूस होने लगेगा। इसका भी मतलब है कि delivery अब कुछ ही घंटों में होने वाली है। ऐसा पेन जब आपको होता है तो आपको हॉस्पिटल जरूर जाना चाहिए, क्योंकि delivery आपकी कभी भी हो सकती है। साथ में एक मेन सिम्टम होता है पानी की थैली फट जाना। जब पानी की थैली फट जाती है तो कम से कम 10 से 12 घंटे के अंदर अंदर आपकी delivery हो जाती है। तो पानी की थैली, जैसे कि आपको बता चुकी हूँ मैं और भी वीडियोस में, कि जब आपके प्राइवेट पार्ट से कंटिन्यू पानी जैसा रिसने लगे, इतना पानी निकलने लगे कि आपकी पैंटी गीली हो जाए, आपके कपड़े भी गीले होने लगे, और ये जो पानी है वो कंटिन्यूसली आए, बिल्कुल भी रुके नहीं, और इसका जो रंग है बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो, लेकिन इसमें हल्की सी गर्माहट होती है। और ये जो पानी है वो भी सेम यूरिन के प्रेशर जैसा ही आता है, आपको प्रेशर फील होता है जैसे यूरिन में होता है, लेकिन फ़र्क इसमें इतना होता है कि इसमें कोई भी स्मेल नहीं होती है। यूरिन में स्मेल होती है, यूरिन का रंग पीला होता है और यूरिन एक बार करने पर रुक जाती है, लेकिन ये जो पानी है वो कंटिन्यू आएगा, आप कुछ भी कर लेती हैं तब भी ये पानी आता ही जाएगा। तो इसका मतलब है कि आपके पानी की थैली फट चुकी है, आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए बिना एक सेकंड का भी वेट किए हुए, क्योंकि जब आपकी पानी की थैली फटती है मतलब आपकी बच्चेदानी का मुंह भी खुल चुका है, तो ऐसे में बच्चे तक इन्फेक्शन पहुंचने का डर हो जाता है। इसीलिए बिना वेट किए हुए आप तुरंत हॉस्पिटल जाएं, क्योंकि बच्चा कभी भी आपके पास आने वाला है। सो फैमिली, ये लक्षण बताते हैं कि आपकी delivery अब कुछ ही घंटों में होने वाली है। तो अब आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए हैं कब आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना है। तो मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में, तब तक अपना ध्यान रखिए। delivery को लेकर बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, जैसे सबकी होती है आसानी से वैसे ही आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो भगवान पर भरोसा रखिए और अपने आप पर भी भरोसा रखिए। Bye bye, thank you so much.